नमस्कार, जय हिंद। आप देख रहे हैं rishi_mimansa_smachar और मैं हूं अमन सिंह वत्स आपके साथ। प्रधान और जनता का आमना सामना, प्रधान पंचायत। हम पहुंच चुके हैं बल्दीराय ब्लॉक के दुर्गापुर गांव में। यहां की जनता हमारे साथ मौजूद है, यहां के प्रधान हमारे साथ मौजूद हैं। एक बार जोरदार तालियां दुर्गापुर की जनता के लिए। प्रधान जी, बीते पाँच सालों से आप प्रधान हैं, क्या-क्या किया आपने दुर्गापुर के लिए?
हम्म, सबसे पहले तो मैं जनता का धन्यवाद देना चाहता हूँ। और यहाँ पर पेंशन, आवास और जो है मनरेगा के अंतर्गत सड़कें, खड़ंजा, नाली की व्यवस्था, ये सारी व्यवस्थाएं की गई हैं।
आपके द्वारा बता रहे हैं आपकी तमाम कार्य कराए गए हैं, लेकिन हमने जब इस गांव का सर्वे किया तो जल भराव की समस्या सबसे अधिक पाई गई। क्या व्यवस्था की गई जल भराव के लिए, जल निकासी के लिए?
जल निकासी जितना संभव हो पाए उतना किया गया। जल निकासी के लिए जो बाकी है उसको किया जाएगा।
हम्म। जनता की और कौन सी समस्याएं अभी आपकी नज़र में हैं जिसका आगे आप समाधान करने के लिए तैयार हैं?
जनता की समस्याएं अभी कुछ सड़कें बाकी हैं, कुछ आवास कुछ लोगों को नहीं मिल पाया है और पेंशन कुछ लोगों की बाकी है।
क्या समस्याएं आपको लगती हैं आपके क्षेत्र में?
हमारी पेंशन मिल रही है, जैसे मकान गिर गया है, लेख लेखपाल उसका सर्वे किए हैं, अभी उसका पैसा नहीं आया।
जी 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 हाँ।
आवास के लिए है जो है सेक्रेटरी ये कह रहे हैं कि आपका सूची में नाम है, मिलेगा। अब कब मिलेगा ये नहीं पता, और कोई समस्या नहीं है।
क्या पूछना चाहेंगे अपने प्रधान से?
प्रधान से तो हम इससे पहले भी पूछे हैं, अभी क्या पूछें।
जी हाँ, बताइए प्रधान जी, इनकी समस्या का समाधान कब होगा?
समस्या का समाधान एक महीने के बाद आवास आने वाला है, उसी में कर दिया जाएगा। सूची में जो सर्वे हुआ उसमें नाम है।
जी जी, आपकी क्या समस्याएं हैं? कुछ समस्याएं हैं आप लोगों की? कुछ पूछना चाहते हैं अपने प्रधान से?
ले लें माइक।
नहीं नहीं, हम पकड़े।
हम ये पूछना चाहते हैं कि जैसे पेय पेयजल की समस्या होती है, हमारा गांव जिस गांव से हम रह मतलब रहते हैं उस गांव में एक भी इंडिया मार्का नल नहीं है।
जी
आज से 25 वर्षों के कार्यकाल जब से हम जानते हैं एक भी इंडिया मार्का नल नहीं लगा हुआ है। और कुछ लोगों ने कहा भी कि इसको लगवा दीजिएगा या रिबोर ही करवा दीजिएगा, लेकिन उस पर कोई ध्यान नहीं दिया गया।
प्रधान जी, व्यवस्थाएं कब होंगी?
व्यवस्थाएं जल्दी हो जाएंगी, बजट आने वाला है, आ जाएगा तो रिपोर्ट करवा दिया
लेकिन अभी तक क्यों नहीं हुआ?
करवाए गए। बहरहाल जल की जो नल लगे हुए हैं उसमें जो पानी है उसकी जांच हुई थी, उसका पानी सही पाया गया, इसलिए रिपोर्ट नहीं करवाया गया।
नहीं नहीं, वो जो जिस मतलब कि जिस नल की वो जल खराब है, उस नल वो तो मतलब विद्यालय का नल है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है।
आपको क्या? जी,
लेकिन जो पूरा गांव है, जो करीब करीब ढाई सौ की आबादी है, उसमें एक भी इंडिया मार्का नल नहीं लगा हुआ है। हम उसको चाहते हैं कि कम से कम दो चार नल तो हो ही जाना चाहिए।
जी, क्या
अब उससे हम प्रकार की बीमारियाँ होती हैं, हर चीज़ होता है।
भी हम लोगों नया इंडिया हैंड पंप हम लोगों के माध्यम से लग नहीं पाता है तो रिबोर ही कराया जा सकता है जो लगे हुए
आपको क्या समस्याएं लग रही हैं?
भैया हमारे यहाँ कोनो समस्या नहीं है सब समस्या का निदान है।
जी। क्या क्या समस्याएं आपको लग रही हैं?
हमको समस्या तो बहुत है।
हम्म,
हमारे यहाँ नाली देखिए आप या इंक्वायरी कर लीजिए, कचरा पूरा ऊपर से बह रहा है और कोई पानी की व्यवस्था नहीं। हम खुद ही अपने घर को जाते हैं तो इतने पानी में घुस के जाते हैं।
जल निकासी की व्यवस्था नहीं है प्रधान जी।
नहीं है वो है उसको करवा दिया जाएगा क्यों
मैंने प्रधान जी को कई बार बोला कि इस पर कुछ नहीं तो थोड़ा सा ये ज़्यादा नहीं, इतना यहाँ से वहाँ तक।
जी। जी।
मैंने कहा इसको खड़ंजा लगवा दीजिए।
जी। आप पूछना चाहेंगे सवाल? जी।
हमारे यहाँ सड़क पे मतलब पानी बह रहा है। जा कर के आनंदी देवी पुरवा जाते समय आप देख लेना मतलब पीडब्ल्यूडी पे मतलब चार घर का पानी बाकायदा निकल रहा है उस सड़क पर को।
जी। जी।
और नाली की कोई व्यवस्था नहीं, जबकि नाले, नाला को जा सकता है पानी पूरा, लेकिन व्यवस्था नहीं है।
जी।
प्रधान जी से एक बार हमने कहा तो प्रधान जी कहने लगे कि इसमें पैसा लगता है, तो उसके आगे हमने बात ही बंद कर दिया।
जी। जी, बता रहे हैं आपके पूरे गांव की समस्याएं जल निकासी की, इसकी व्यवस्था प्रधान जी कर रहे हैं। कोई और पूछना चाहता है अपने प्रधान से सवाल? दादाजी कुछ पूछना चाहेंगे?
हाँ? हम ये बताना चाहते हैं कि हमें कॉलोनी तो मिली मगर उसकी जो है मजदूरी नहीं मिली।
जी। अच्छा।
मजदूरी केवल ढाई हज़ार मिली है।
हम्म, हम्म।
इतनी ही होती है कि और?
हमने सुना है कि कॉलोनी का पैसा आपके ही खाते में आता है, जिसको मिलता है उसी के खाते में आता है, तो आप
हाँ तो नहीं वो नहीं मिला केवल ढाई हज़ार मजदूरी मुझे मिली है।
हाँ। तो
और हम लेटरिंग बनवाने को कह रहे थे तो प्रधान जी ने कहा कि इसे एक महीने में बना के दो।
हम्म। हम्म।
हम कहा हमारी बस की बात नहीं है एक महीने में।
हम्म।
हम जब कॉलोनी पाएंगे तो उसी साथ साथ बनाएंगे। तो इन्होंने कहा ठेका से बनवा दूँ मैं कहा ठेका से बना दीजिए। ठेका से भी बना दिया अभी सीट नहीं लगी। सीट लगी है तो वो बूढ़ भी गई और उस पर छत भी नहीं लगा।
आपको क्या समस्याएं लगती हैं?
और और एक समस्या है हमारे ढाई सौ घर की मतलब पैंतीस घर की आबादी है ये पानी की निकासी नहीं है।
हमारा वही समस्या है।
हम्म, हम्म।
जो जो निकासी होती थी वहाँ पर स्कूल की बाउंड्री बन रही है।
जल निकासी की समस्या आपके पूरे गांव की है, प्रधान जी बोल रहे हैं कि समाधान होगा।
पूरे गांव की है।
आप क्या पूछना चाहते हैं?
हम पूछना यही चाहते हैं हमारे पास नल नहीं है और मज़दूरी भी नहीं मिली है
अच्छा। हाँ। किस चीज़ की मजदूरी नहीं मिली?
ये आवास की।
आवास की मजदूरी नहीं मिली है।
हाँ।
इनकी भी समस्याएं वही हैं। प्रधान जी, मजदूरी का क्या आ, समस्या है, किस प्रकार से समस्या को आप समझ रहे हैं?
उसमें ऐसा था जैसे उसका एक वो बनाया गया टाइम दिया गया है इतने दिन में ये आवास नींव भर जानी चाहिए दीवार खड़ी हो जाए छत लग जाना चाहिए। और उसके बाद जब लोग लेट कर दिए उसमें आईडी लॉक हो जाए वो आईडी लखनऊ से सीधा खुलती है यहाँ से खुल नहीं पाती।
क्या समस्याएं आपको लगती हैं आपके गांव में?
उसके बाद।
आप युवा हैं इस गांव के, कोई समस्या आपको लगती है? जी पूछिए।
मेरी लैट्रिन बन चुकी है उस पर छत नहीं पड़ी है एक साल हो गया।
हम्म, हम्म, हम्म।
प्रधान जी, स्वच्छ भारत मिशन का एक सपना है कि हर गांव में लैट्रिन बनवाई जाए, लेकिन आपके गांव में अभी समस्याएं आ रही हैं।
सामान रखा हुआ है वो भैया लग जाएगा, वो छत छत लग जाएगा, सामान है वो।
भरा हुआ बिल्कुल नाली में।
दादी, कुछ समस्याएं आपको लगती हैं आपको?
हाँ भैया, हमारी समस्या तो बहुत है, लंबी समस्या है।
बताइए।
कानूनी हमारी आई है, बनी है, पैसा मंजूरी के नहीं आवा, चौदह सौ रुपया पाया है मंजूरी के।
प्रधान जी, यहाँ भी वही समस्या है।
और वो बाहर हमारे नाली है, वो नाली हमारा आदमी के हाथ टूट है, कोनो हमारे ज़रिया नहीं न भैया, न खेती न बाड़ी।
पूरे गांव में जल निकासी की समस्याएं हैं, उसकी व्यवस्था प्रधान जी बोल रहे हैं करेंगे, लेकिन जो मजदूरी की समस्या आ रही है आवास में, इसकी क्या व्यवस्था होगी ये आप बताइए।
उसकी भैया जो मैं बता रहा हूँ ये व्यवस्था है, उसमें सब पेमेंट लग चुका है। आईडी लॉक हो जाने के कारण पैसा नहीं आ पा रहा है ना।
आईडी लाख पैसा आएगा आपको, ये प्रधान जी सांत्वना दे रहे हैं कि आपका पैसा आएगा
और वो बाहर नाली बच्चे गिर गिर जाते हमारा आदमी साफ़ करत अपने सामने अपने सामने हमारा आदमी साफ़ करत।
जी, उसकी व्यवस्था करवा रहे हैं प्रधान जी। दादी, कुछ समस्या लगती है आपको अपने गांव में?
हाँ हमारे साहब कॉलोनी हमरो बनी है मजूरी नहीं मिली और नाली हमारे गाँव में है सब पानी सब।
पैसा आने वाला है, प्रधान जी बता रहे हैं पैसा आने वाला है आपका।
हाँ चलो लेके आइए तो फिर।
नाली न खड़ंजा हमारे लेटरिंग बनी है न छत लगा है न गड्ढा बना है कुछ नहीं बना है।
दादी, कुछ समस्या आपको लगता है अपने गांव में?
हमारा कॉलोनी का नाम था, लेकिन हमारे कॉलोनी का बोल रहे हैं। मैं पूछा हमारी कॉलोनी कभी आएगा? कहें कि आप लोग का काम मेरा घर का काम है, हम कॉलोनी दूँ कहाँ से दूँ? हम कॉलोनी हमारा आएगा तो देगा।
घर कच्चा है कि पक्का है?
नहीं, अब मैं कर्जा काट के मैं रहने का बहुत संभावना नहीं थी, इसीलिए अब छत नहीं लगा, छत नहीं लगा और वैसे भी भीग भीग के कैसे कैसे अब की पार किया।
अच्छा अच्छा। अपनी समस्या के बारे में आपने प्रधान जी से कभी कहा था?
हाँ। हाँ, दो तीन बार कहा था, यही बोल रहा था कि हमको जो अपने घर का काम नहीं है कि तुमको कॉलोनी दी, जब कॉलोनी आएगी तो तुम्हारी कॉलोनी देंगे। और हाँ, कभी ऐसे आती हैं तो ऐसे करती
एक गांव में बहुत सारे लोग होते हैं जो बिना घरों के होते हैं, कुछ समस्याएं प्रधान की भी होती हैं क्योंकि कॉलोनियां सीमित संख्या में आती हैं, तो हो सकता है उसी वजह से आपका वंचित रहेगा हो।
और नहीं, हमारा नाम पात्र में डाल दिया तो कहाँ से आएगा?
जी
ये भी कर दिया तो हम लोग इधर उधर दौड़ते तो सब लोग बोले कि पात्र में कर दिया तो अब नहीं आएगा, इसीलिए बैठ गए हम लोग।
जी जी। प्रधान जी, इनकी समस्याएं क्या हैं आप समझिए। जी दादी, और कुछ पूछना चाहेंगी अपने प्रधान से आप लोग?
हाँ साहब हमारा
जी बताइए।
साहब पेंसिन हमार विधवा वाली बहुत दिन से नहीं बनी और प्रधान बनाए मुला पेंसिन हमका ना मोदी के पैसा मिलत है और पेंसिन हमका मिलत नहीं
एक पेंशन मिल मिल रही है आपको ना, प्रधानमंत्री योजना की एक पेंशन आपको मिल रही है ना?
न हमें अभी मिल पाए नहीं है।
आप तो बता रही हैं प्रधानमंत्री योजना की कोई पेंशन आपको मिल
वृद्धावस्था पेंशन की आ रही है भैया, वृद्धावस्था पेंशन हम करवा दिए, समाजवादी पेंशन मिलती जो बंद हो गई, उसके बाद वृद्धावस्था करवा दिए हम।
जी। वृद्धावस्था की आपकी पेंशन आ रही है बता रहे हैं।
हाँ मतलब पे साहब वह देखो मोदी वाला आवत है ओके पता ना ना लागत पेंशन के।
अभी आप कुछ पेंशन नहीं पा रही हैं।
हाँ।
हमारे कहीं पेंशन नहीं पैसा है वहाँ।
जी।
अब हाँ तो प्रधान से कहे नहीं हम पा रहा हूँ वहीं से उसमें तो कहें कि बिहान पता करके बताओ।
वृद्धावस्था की पेंशन की व्यवस्था प्रधान जी करेंगे अभी समय बाकी है उनके कार्यकाल में।
अच्छा ठीक है।
और कुछ कोई पूछना चाहता है? दादी पूछिए।
ना हमें एक कॉलोनी मिली है।
हाँ।
और हमार घर देखा तो चुआत है घलघला ना ना की रोटी बने खाई ले।
बरसात के दिनों में आपको समस्याएँ होती रही होंगी आपने प्रधान जी प्रधान जी से आपने कभी कहा?
हमेशा है। और नाली दे हाँ कहते था सूची में नावे नहीं ना भेजे ही भेजे ही। कॉलोनी यही जान लिया कि नाली भैया हमारे वही छपरा के बगल में कहीं निकारा है।
एक गाँव में सीमित संख्या में कॉलोनियाँ आती हैं क्योंकि लोग ज़्यादा होते हैं तो उनकी समस्या का मतलब सबकी समस्या का समाधान नहीं हो पाता है। लेकिन अगर आपकी समस्याएँ गंभीर हैं तो हम भी प्रधान जी से अनुरोध करेंगे कि आपकी समस्याएँ पूरी हों। आपको क्या समस्या?
प्रधान भैया हमें सबका तो कुछ ना दे हैं। दस दस बिस्सा खेत है न लाल कार्ड है न कॉलोनी है न न लेटरिंग है कुछ नहीं ना।
कोटे से राशन पाती हैं आप?
हाँ का हाँ राशन मिला है।
जी तो राशन मिल रहा है ना आपको? आपको क्या समस्या लगती है?
बताएँ तो हमारे छऊ कल ऊ लैटरिन बनी ऊपर छत नहीं पड़ा है गड्ढा नहीं पड़ा न कॉलोनी मिली है घर जा देखा जाए गिरत है कहूँ पौड़े ठिकाना नहीं ना।
चाहेंगी?
हाँ भैया कॉलोनी मिली है हमें।
जी।
लेटरिन एक बनी है। मतलब कॉलोनी बनी मजदूरी ना आई।
मजदूरी आने वाली है प्रधान जी बता रहे हैं कि पैसे पर लाख लगा हुआ है वो व्यवस्थाएँ जल्द ही होंगी। और कुछ पूछना चाहते हैं आप गाँव के युवा हैं आप कुछ?
नाली हमारे पानी की व्यवस्था ना है ना। हाँ।
जल निकासी की व्यवस्था पूरे गाँव में है उसकी व्यवस्था प्रधान जी करने वाले हैं।
और सबका है हमारा ना ना।
मैं भैया सब घर सब गिरा है बनो खाए के जतन नहीं देख लिए चाहे सब प्रधान भरे रहे मिली ना ना।
जी। आवास की समस्या का समाधान प्रधान जी करने वाले हैं बता रहे हैं।
मरहम बाटेन।
अगर वो समस्या का समाधान नहीं करते हैं तो हम फिर से आएँगे और पूछेंगे कि उन्होंने क्यों नहीं।
हमारे पानी की बहुत तकलीफ़ ही है।
हम फिर आएँगे वो बता रहे हैं कि समस्या का समाधान होगा। जी। कुछ पूछना चाहेंगे प्रधान जी से? कुछ पूछना चाहेंगे दादी?
भैया हम नाली बनवाए हैं प्रधान जी द्वारे पे और चल के देख लिया सफ़ाई कर्मी झरई नहीं और न पर पत्थर रखा है ना कुछ हमारे एक नाती ने रोज गिरा करत है।
किस चीज़ की मजदूरी है?
अरे कॉलोनी।
वो बता रहे हैं पैसे में लाख लगा हुआ है पैसा जैसे ही बहाल होता है वो आएगा आपके खाते में। प्रधान जी एक समस्या आ रही है कि आपके गाँव में सफ़ाई कर्मी ध्यान नहीं देते हैं कैसी समस्या है कैसा समस्या बताइए
हम सब नाली खुद साफ़ कर पूरे गाँव मिलके। हाँ। नाली कब क्यों साफ़ कर जब कब आएँगे तो वो साफ़ हो जाता थोड़ा थोड़ा साफ़ कर देते बस।
सफ़ाई कर्मी नहीं आता है आपके गाँव में?
नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है भैया।
जी।
सफ़ाई कर्मी आता है।
भैया भैया हम हमको कॉलोनी ना मिली है, लैटरिन बहुत दिक्कत है।
आप समझने का प्रयास किए, एक गांव में सीमित संख्या में कॉलोनी आती हैं।
कॉलोनी भैया
तो क्या ये जनता झूठ बोल रही है क्या?
बहुत परेशानी है भैया।
भैया सुनिए, संख्या में आती है, लेकिन प्रधान को चाहिए जो जो रहेगा वैसा ही देना चाहिए ना। जिसको घर नहीं है, जिसको घर है सब कुछ है उसको कॉलोनी दे देते हैं, जिसका कुछ भी नहीं है, मेरा घर जाके देखिए आप कैसा है, क्या प्रधान को नहीं दिखता है कि ये पात्र में है?
प्रधान जी, बहुत सारे लोग हैं जिनके मकान कच्चे हैं, बरसात के दिनों में इन लोगों को समस्याएं काफ़ी होती हैं, कैसे प्रबंध होगा?
नहीं, किसका है बताओ, नाम बताओ तो।
काफ़ी सारे लोग हैं आपके सामने खड़े हैं, जिनका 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 आवास कच्चा है, पक्के मकान नहीं है, आप लोग हाथ उठा दीजिए।
सुनिए भैया, सुनिए, जो 2011 की सूची थी उसमें इन लोगों का नाम नहीं है। जो सर्वे हुआ, जो सर्वे हुआ उसमें नाम पड़ा हुआ है। जब वो आवास आ जाएगा तो दे दिया जाएगा।
2011 की सूची में सर्वे हुआ था, जिन लोगों का नाम है वो बता रहे हैं कि उनकी कॉलोनियां आएंगी। आप लोग संतुष्ट हैं? जी।
कह रहे हैं जिसका घर तो बराबर बना हुआ तो उसको प्रधान दे रहे हैं, जिसका कुछ भी नहीं है, पानी एक भी नहीं रुकता है, पूरा खंडर लेके रहते हैं हम तीन बच्चों को, तो प्रधान को नहीं दिखता है कि पात्र
बता रहे हैं 2011 में सर्वे हुआ था, उसकी कॉलोनियां अभी नहीं आई हैं, आने वाली।
कब आएंगी ये तो प्रधान को पता ही होगा ना।
कब तक आएंगी? एक महीने बाद आ जाएंगी। अगर नहीं आती हैं तो हम फिर से आएंगे और आपसे पूछेंगे कि अभी तक क्यों। बिल्कुल बिल्कुल नंबर देंगे।
भैया हमारे सब हमारा घर द्वार नहीं सब चुआ था और कॉलोनी नहीं मिला।
बता रहे हैं कि जिनका नहीं बना है 2011 की सर्वे सूची में नाम है उनका आएगा, अगर नहीं आता है तो हम आएंगे और पूछेंगे इनसे भी आपसे भी। और कोई कुछ पूछना चाहता है अपने प्रधान से?
हमारे यहाँ ऐसा ही दो ही समस्या है, एक तो जल भराव वाली और बिल्कुल लेटरिन के नींव भर गए उसे छोड़ देंगे, पानी में इतनी बारिश भर कि पानी कुल भरा, लेटरिन कहाँ जाए। और सर, सरकार ये कहती है कि स्वच्छ भारत अभियान शौचालय बनवाओ करो, इतनी समस्या हमारे महिलाओं को हो गई है। प्रधान जी भी बोले कि ऐसा उनसे सेक्रेटरी से बोल दो भैया, ये भी कहे थे।
आपके गांव में अभी स्वच्छ लैटरिंगें नहीं बनी हुई हैं।
यक्को नींव पड़ गए हैं, को सही ना है ना, यक्को बनबे नहीं भाई,
हाँ। शौचालय अभी पूर्ण रूप से बन नहीं आप क्या पूछना चाहेंगे?
नहीं हुआ है कोई।
यह जल भराव का हम पाँच सौ बीघा जमीन मौजा के बोरी है साहब, और हमारा सबके धान इतना इतना बूढ़ा है, हमारा जसीबी से खुदावा जाता तो कुछ कामयाब होता।
जल निकासी की व्यवस्था नहीं है आपके गांव में। दादा कुछ और? बस यही समस्या है आपके गांव में, जल निकासी की समस्याएं हैं। समस्या ये भी है,
नाला बना हुआ है उसकी सफाई नहीं हो पाती है ना।
सफाई कैसे हो?
अरे उसको क्षेत्र पंचायत वाले करवाते हैं, जिला पंचायत वाले, लेकिन उसको थोड़ा सा करवा के छोड़ देते हैं, अधूरा रह जाता है।
स्वच्छ भारत मिशन का एक मोदी जी का सपना है कि हर घर में एक शौचालय हो, बहू बेटियां बाहर ना जाएं। आप भी थोड़ा आपका
उसमें जितने आ...
कोनो मान्य है कि नहीं ना?
एक मिनट थोड़ा
नवा नल आवा का है कि नहीं ना आवा पंच वर्ष में? मैं ये जानना चाहता हूँ आज।
कुछ आपके प्रधान बता रहे हैं उसको पहले सुन लीजिए, उसके बाद अपने सवाल।
नया नल आया है कि नहीं पंचवर्षीय में?
आपको मौका, आपको मौका दिया गया था बोलने के लिए ना, तो प्रधान जी को सुनिए आप ना पहले।
हाँ हाँ तो फिर हम बोलना चाहते हैं। हैं?
आप आपके पास आ रहे हैं, आपके पास आ रहे हैं, पहले प्रधान जी की आपके प्रधान जी से पहले
नवा नल हमारे गाँव में एको नहीं लाख कि नहीं लाख। ढाई पैंतालीस घरे का आबादी है, एक नल भी आज नहीं है।
आपके प्रधान जी कुछ बोल रहे हैं उनको पहले सुन लीजिए, उसके बाद।
हाँ।
प्रधान जी कह रहे हैं इस पंचवर्षीय में एक भी सरकारी हैंडपंप नहीं आया।
सरकारी हैंडपम्प हम लोगों के मद में नहीं आता है, रिबोर का आता है, रिबोर करवा दिया जाता है।
रिबोर में आता है पंचवर्षीय, प्रधान के पंचवर्षीय में ये योजना नहीं है कि नया नल लाके गया, ये विधायकी के उसमें आता है। संतुष्ट हैं आप अपने सवालों से? प्रधान जी, स्वच्छ भारत का सपना था मोदी जी का कि हर घर में एक शौचालय हो, बहु बेटियां बाहर ना जाएं, इस लेकिन आपके यहाँ बता रहे हैं लोग कि अभी शौचालय पूर्ण रूप से बना बना नहीं हुआ है, क्या कहना चाहेंगे?
अब उसमें जितने आधार जमा हुए थे भाई देखो आधार जब जमा होता है भैया तभी वो हो पाता है, आधार नहीं जमा हो पाएगा तो नहीं हो पाएगा। तो आधार जित हम काफ़ी लोगों से आधार भी मांगे थे, कुछ लोगों ने नहीं दिए आधार।
बता रहे हैं कि जिनके बन भी गए हैं उनके अभी कुछ कारण चाहेगा दादाजी कुछ पूछना चाहेंगे अपने प्रधान? बिल्कुल पूछिए।
दो मिनट दो मिनट।
हाँ
ये कहते हैं रुक जा पहले। ये बोल रहे हैं कि आधार, अरे आधार नहीं, कितने आधार चाहिए मैं देने को तैयार हूँ, बताइए आप।
हाँ, एक घर से एक आधार।
एक आधार कितने आधार लेंगे?
अभी हाँ
मैंने सुनिए, बारह हजार को चेक मिल रहा है, हमारे पास मोरंग है, मेरे पास ईंटा है, पैसा नहीं दे रहे, मैं मेहनत करके लेटरिन बनवा लेता, इनको खाने को नहीं मिलता उसमें।
प्रधान जी, आर
हाँ प्रधान हो गवर्नर हो, हमको पूछाइए।
एक मिनट,
मैंने मैं इनको दे रहा था क्योंकि उसमें एक सिस्टम था सरकार का कि पहले हाफ पैसा ही मिलता था, उसके बाद मतलब डायरेक्ट चेक नहीं मिलता, बारह हज़ार के मिल जाए, हाफ चेक मिलता है, आप काम करिए आधा फिर मिल जाएगा, ऐसी व्यवस्था।
कोई और समस्याएं हैं या फिर
बन गए है पैसा नहीं आया। कहीं प्रधान कहीं लेटर
कुछ आप भी पूछना चाहेंगे?
पाँच वर्ष हो गए, पाँच वर्ष में आप आज पहली बार आ रहे हैं। अगर मैं एडवाइस देना चाहता हूँ, अगर पाँच वर्ष में ऐसे ही बार बार साल में छः महीने में आप लोग आएँ, RM News में भी कहना चाहूँगा कि आएँ तो लोगों की सुविधाएं जो हैं वो सुनेंगे, तो उससे और बेहतर काम होगा।
ये पहल अभी से,
आज आप लोग, आपसे भी मैं कहना चाहता हूँ, आज आप पाँच वर्ष में पहली बार आ रहे हैं, यही छः महीने में आए, साल भर में आए, तो प्रधान को पता चले कि क्या सुविधा असुविधाएं हैं।
इस पहल की शुरुआत आज से हुई है, लेकिन अब ये
और और यही पहल जो आप पहल यहाँ कर रहे हैं, ये एक ही ना, ग्राम सभाओं में बहुत सारे गांव हैं, वहाँ पर भी कैंप किया जाए।
ये सभी ग्राम सभाओं में होंगी।
और कह रहे हैं नल नहीं लगा है, निकाल पानी की निकासी की बात है, जब नल ही नहीं लगा है तो पानी की निकासी कैसे असुविधा हो रही है? इसलिए मैं एडवाइस देना चाहता हूँ, मैं कोई असुविधा नहीं बता रहा हूँ, एडवाइस ये है कि एज आ युवा हमारा वो है कि स्वच्छ भारत जो मिशन चला है प्रधानमंत्री की तहत से, तो एडवाइस है हमारी तरफ से कि इस तरह से पहल होते रहेंगे तो उनको ज़्यादा सुविधाएं हमारी पता चल पाएगी।
लेटरी ने कहिया प्रधान ने बनवा लिया, लेटरी बन गई, पैसा नहीं है।
पैसा बता रहे हैं लाख लगा हुआ आएगा।
हाँ।
उनकी बातों से आप संतुष्ट हो या ना हो, अगर वो उनके कार्यकाल समाप्त होते तक व्यवस्था नहीं करते हैं तो हम फिर से आएंगे और इन्हीं प्रधान को बैठाएंगे और आपसे सवाल करेंगे। ये
और साहेब है घर द्वार चल चल के चाहे देख ले, बना बा बन गया है, ये बात नहीं ना, लेकिन की जगह नहीं रही ही, वही जगह पे गोरू बरधा लकड़ी कंडा सब पाथा थे ना, ऊपर लेटरी के घर बन, ऊपर ये बन गया पंचायत घर बन गया। हमें सबका कहीं पे सुविधा नहीं दे। हैं?
तीन महीने चार महीने का कार्यकाल और बता है प्रध- अ, बचा है प्रधान जी का।
हाँ।
अगर वो इन महीनों में आपकी समस्या का समाधान नहीं करते हैं तो हम फिर से आएंगे और आपकी समस्याओं को आपकी हम समस्याओं को फिर से सुनेंगे और इनसे सवाल करेंगे।
हाँ। कहन प्रधान हमें तू बनवाए ला,
तो ये से हमारे साथ दुर्गापुर की जनता और दुर्गापुर के प्रधान, तमाम तमाम प्रधान जनता ने सवाल किया और प्रधान जी ने अपनी तरफ से अपना पक्ष रखा। तो हम भी लेते हैं यहाँ से विदा, आप इंतजार कीजिए अगली पंचायत का। धन्यवाद।
खबरों की दुनिया में सच का साथी, तमाम छोटी बड़ी खबरों को देखने के लिए सब्सक्राइब करिए rishi_mimansa_smachar को।